पहर अंजल की नए वीडियो में मैं आपका स्वागत करती हूँ आज हम नारियल और टमाटर के चित्नी पनाने वाले हैं नारियल और टमाटर के चित्नी पनाने की बेटी जान देने से पहले हम टमाटर और नारियल के ओशक कत्व और लाब जान लेने टमाटर के लाब या Health Benefits of Tomato 1. Lowers the Risk of Cancer 2. Good for Skin and Hair 3. Lowers Hypertension and Reduces Cholesterol 4. Helps to Improve Vision 6. Protects from heart attack and stroke 7. Prevent DNA damage 8. Good for digestive health 9. Mentends glucose levels 10. Helps to prevent anemia 11. Beneficial for weight loss 12. Helps prevent gallstones and urinary tract infections अब टमाटर के पुशक तत्व यानि नूट्रियांस इन टोमाटों जान लेते हैं टमाटर में फूलिट, नियसिन, पायरिडॉकसाइन, थीयमिन और वितामिन A, वितामिन C, वितामिन E, वितामिन K, वितामिन B6, सोडियम, कोटेशियम, कैल्शियम, मगनेशियम, फॉस्फरस, मैंगनीज और जिंक आधी पुशक कत्व होते हैं अब बारी है नारियल के लाब और पोशक कत्व जानने की नारियल के लाब 1. कंट्रोल डाइबिटेन 2. प्रिवेंट हार्ड डिसीज 3. एंहांस और इंप्रूब मेंबरी 4. कॉट डाउन फाट 5. इंक्रीज़ एनर्जी लेवल 6. ट्रीट एपिलेपसी 7. प्रिवेंट उनलेट राक इंफेक्शिंस 8. इंप्रूज बेवल्स अफूड ब्लड फोलेस्टरोल 9. बूस्ट यूर इम्मुनिट 10. फट एजिंग प्रसिस 11. बूड पर हेल्दी बोन साटी 12. आरियल के पोशक तट्व नारियल में विटेमिन A, विटेमिन C, विटेमिन E, विटेमिन K, सोडियम, पोटेशियम, सेलेनियम, कैलिशियम, मैगनेशियम, आयर्न, कॉपर, जिंक आदे पोशकत्व होते हैं नारियल को श्रीफल या पूर्ण आहार भी कहा जाता है अब ऐसे चमतकारिक भुनों से भरे टमाटर और नारियल की हम चमतकारिक चट्मी बनाने की विधि जान लेते हैं आप सबका अहार अंजली में स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं ऐसी चट्मी जो स्वाग में नई है सेहत के लिए बे मिसाल है और एक मिरट में तयार हो जाती है नारियल टमाटर की चट्नी इसके लिए हमें चाहिए लाल टमाटर नारियल और हरी मिरच हमने एक टमाटर के तुकड़े कर लिए है एक कटोरी नारियल दो हरी मिरच के तुकड़े मिक्सिके पॉट में नारियल की तुकड़े टमाटे की तुकड़े और मिरच की तुकड़े डाले स्वाद अनुसार एक चम्मच शक्कर डाले एक छोटा चम्मच नमक मिलाए अब इसमें मिक्सी में पीस ले अब इसमें एक कटोरी पानी डाले और मिक्सी में फिर से पीस ले बस हो गई हमारी चटनी तयार ये चटनी विटामिन्स का खजाना है इसमें A, B, C, D, E विटामिन्स होते हैं और मुख को बहुत स्वाद देती है तो कैसा लगा आपको ये आज का विडियो हमें कमेंट्स में जरुर बताए आप इस चटनी को जरुर बनाए और खुशी-खुशी खाए सेहत पाए थैंक्स वर वाचिंग धन्यवाद जरुर धोतो कि अच्छी खाए सेहत वाद झाहि जरुर बनाए杉म ल法 Settings को बLY्झा है